हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my YouTube channel Study Point with Ruchi. आप सब जानते हैं RRB-NTPC का एग्ज़ाम बहुत जल्दी होने वाला है। एजेंसी पंद्रह मई तक डिसाइड हो जाएगी और एजेंसी डिसाइड होने के बाद ही आपको एडमिट कार्ड रिलीज़ भी हो जाएंगे। तो तैयारी RRB-NTPC की जो लोग कर रहे हैं उनके लिए मैं ये video बनाई हूँ। मैं इसके फिफ्टीन क्वेश्चन पहले डाल चुकी हूँ जो कि भारतीय रेलवे से संबंधित प्रश्न थे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। भारतीय रेलवे से संबंधित है तो ऑब्वियस सी बात है कि आरआरबी के एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो वो उसी की अगली सीरीज़ है जो पंद्रह आप देख चुके हैं, उसी के अगले पंद्रह क्वेश्चन ये हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जो मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? भारतीय रेल। जी हाँ, बिल्कुल आप लोगों को पता होना चाहिए, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम जो है वो भारतीय रेल है। अगला प्रश्न, कोलकाता में भूमिगत रेल मार्ग दमदम से टॉलीगंज तक लंबाई कितनी है? सोलह पॉइंट पैंतालीस किलोमीटर। कुल केंद्रीय कर्मचारियों का कितना परसेंट भाग रेलवे में कार्यरत है? जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं, केंद्रीय कर्मचारी हैं, उनका कितना परसेंट भाग रेलवे में कार्यरत है? चालीस परसेंट। आप खुद सोच सकते हैं चालीस percent, it's not a small ratio, it's a very big ratio. चालीस परसेंट लोग जो हैं वो भाग रेलवे में कार्यरत हैं। कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन कौन सा है? Fairy Queen. Very very important question. कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन है फेरी क्वीन। अब देखते हैं अगला, भारत एशिया तथा विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है जिसकी लंबाई तेरह सौ छाछठ पॉइंट तैंतीस मीटर है? वो है गोरखपुर रेलवे स्टेशन, उत्तर प्रदेश में। विश्व में प्रथम रेल कब चली? Very interesting and innovative informative question. विश्व में वे, आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो नहीं कर रहे हो, इन सब चीज़ों की नॉलेज वैसे भी होना ज़रूरी है। विश्व में प्रथम रेल कब चली? अठारह सौ पच्चीस ईस्वी इंग्लैंड में। रेलवे द्वारा रेडियो आधारित सिग्नल डियाजन परियोजना की शुरुआत किस वर्ष कानपुर से की गई? दो हज़ार पंद्रह। भारत में भूमिगत का शुभारंभ कब और कहाँ हुआ? जो मेट्रो रेलवे भूमिगत थी उसका शुभारंभ कब और कहाँ हुआ? उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ पचासी के बीच में हुआ है, कोलकाता में। अगला प्रश्न, वर्ष दो हज़ार पंद्रह से रेलवे प्लेटफॉर्म टिकट की दर क्या हो गई है? दो हज़ार पंद्रह से रेलवे प्लेटफॉर्म टिकट का प्राइस जो है वो चेंज हो गया है, तो वो क्या हो गया है? दस रुपये। रेल टिकट पर आरक्षण और ट्रेनों के आवागमन की सूचना देने वाला हेल्पलाइन नंबर क्या है? ये तो बहुत सारे लोगों को पता होगा। वो नंबर है वन थ्री नाइन, जिसमें आप अपना P N R status, P N R status check कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ट्रेनों का जो है इन, इन, इंक्वायरी होती है वहाँ पर कि वो कब आएंगी कब जाएंगी, उनका सारा हेल्पलाइन नंबर पे आपको पता चल जाता है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? पेरुम्बुर, चेन्नई में।
रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? हुसैनपुर कपूरथला में। रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? 1988 में। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेल रेलगाड़ी कौन सी है? वो है समझौता व थार एक्सप्रेस, जो भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है। भारत सबसे तेज गति से चलने वाली रेल, भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? शताब्दी एक्सप्रेस। देश में पहली बुलेट ट्रेन किसके मध्य चलाई गई? मुंबई व अहमदाबाद। तो फ्रेंड्स, ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भारतीय रेलवे से संबंधित जो कि आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, मुझे कमेंट ज़रूर किया करिए। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। तो thanks for watching my video, keep watching and learning, stay connect with my channel, stay safe. Thank you friends, bye bye.